ओम स्यंति ज्यानी आत्मा वही है जो अपने चित को स्यांत रखे जो अपने मन को निगेटिव से पोजिटिव करके जल्दी ही प्रसंद कर ले ज्यानी आत्मा वो नहीं जो किसी निगेटिविटी के बहाओ में व्यर्द संकल्पों के बहाओ में तेजी से बहती चली जाए बाते तो आती हैं और चली जाती है परिवारों में भी अनेक चीजे मनुस के साथ होती है ऐसा तो नहीं होगा कि जैसा हम चाहते हैं वैसा ही सब करें जब ऐसा ही सब कुछ होता रहे ऐसा तो ड्रामा का विधान ही नहीं है किसी के बच्चे निगेटिव हो गए हैं गलत मार्ग पे चले गए हैं किसी के बच्चे माबाप से गलत विवार कर रहे हैं जरा भी सुनते नहीं तो माबाप बहुत परिशान रहते हैं तो हमें एक बात, सत्य बात जान लेनी चाहिए, अगर हम परिशान रहते हैं, तो हमारे बोल में प्रभाव नहीं रहता है, तब हमारी कोई नहीं सुनता है, और जब कोई नहीं सुनता, तो मन उस और इरिटेट होता है, और उसकी स्थिती भिगड़ती आती है, इसलिए कुछ समय के लिए अपने मन को स्यांत करें सक्सिभाव अपना लें सवात्माओं का अपना अपना पार्ट है ठीक है वो आपके बच्चे हैं आपके प्रिये जन हैं उन्हें अच्छा होना ही चाहिए उन्हें बिगरता देख उनका पतन देख किसी को भी प्रिये नहीं लगेगा लेकिन आप इस तरह कुछ नहीं कर पाएंगे याद रखेंगे चित स्यांत होते ही परिस्थितियां भी स्यांत होने लगेंगी आपकी सुभावनाओं में बल तब रहेगा जब आपकी विचार महन होंगे जब आप स्वमान में इस्थित होंगे यदि परिशान होकर आप किसी को अच्छी शिक्षाएं भी देते हैं तो वो शिक्षाएं निरर्थक जाती है सुनने वाला यही सोचता है इनका तो काम ही है बोलते रहना उन पर इसका कोई परभाव नहीं पड़ेगा इसलिए स्वमान को बढ़ाते चलें विशेश स्वमान मैं विश्व कल्यान कारी हूँ देखिये जिने विश्व का कल्यान करना है वो छोटे नहीं हो सकते वो बहुत बड़े होंगे विश्व कल्यान मनुस अपना भी कल्यान करना नहीं कर पाता है मनुस दूसरे एक व्यक्ति का भी कभी कल्यान नहीं कर पाता है और हम चले हैं विश्व का कल्यान करने तो कितनी उची स्थिती होनी चाहिए हम अपने इस स्वमान को बढ़ाते चलें मैं विश्व कल्यान कारी हूँ दूसरा स्वमान मैं वही हूँ जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है मैं इस्ट देव देवी हूँ क्या इस देव देवी को कभी आपने परिशान होते देखा है इस देव देवी हूँ जिनके सामने आते ही जिनके मंदिरों के कपाट खुलते ही लोगों में प्रसनता की लेहर चा जाती है जिनके दर्सन करने से लोगों के चित श्यानत और पवित्र हो जाते हैं वो देवी मैं हूँ इस स्वमान को बढ़ाएंगे तो आपका मन बहुत श्यानत रहेगा और ये जो मन में उथल पुथल होती है जो बेचैनी होती है चिन्ताएं होती है के पता नहीं क्या होगा ये चिन्ता समप्त हो जाएगी आप इस संकल्प को सदा के लिए हटा दें पता नहीं क्या होगा ग्यानी आत्माओं का ये संकल्प नहीं होना चाहिए होगा वही जो विधी में, ड्रामा में रचित है, पहले से इनूंध है, जिसे लोग कहते हैं जो लिखा हुआ है, ऐसा अभ्यास करने से अपनी चित को स्यानत रखेंगे, और आज सारा दिन एक बहुत सुन्दर प्रैक्टिस करेंगे, और वो है बाप दादा का अहावान, बाबा को निम अंतरन देंगे परमधाम में, और फिर देखेंगे बाबा अपना धाम छोड़ कर नीचे आ रहे हैं, ब्रमातन में प्रवेश करते हैं, और फिर दोनों नीचे आते हैं मेरे पास, बाबा मेरे सामने हैं, मुझे दरस्टी देते हैं, और मुख्य अभ्यास, कि बाबा ने अजार वो जाएं मेरे सिर के उपर फैला दी हैं। बहुत सुन्दर अभ्यास होगा। जैसे उनकी छत्र चाया, हातों की छत्र चाया मेरे सिर पर है। और बाबा की आवाज सुने। बच्चे तुम चिंता न करो। इन सब का जिम्मेदार मैं हूँ। मैं सब को ठीक करने वाला हूँ। मेरी शक्तियों में विश्वास रखो। यह अभ्यास हर घंटे में एक बार आज अवश्य करेंगे। ओम स्यार।